जनसुनवाई के आ रहे सकारात्मक परिनाम, मुख्यमंत्री के प्रयासला रहे रंग, जनसुनवाई का प्रायोजन हो रहा साकार, लोगों ने दिया धन्यवाद, जिला कलेक्टर एलिन मंत्री ने एक्शन मोड में दिया अवैध हतिक्रमन ध्वस्त करने के निर्देश, लोगों को राहत दी जा सके, त्रिस्तरिय जनसुनवाई में ग्राम, उपखंड वर जिलास्तरिय जनसुनवाई की जाती है, इसी प्रकार जिलास्तरिय जनसुनवाई माह के त्रितिय गुरुवार को आयोजित की जाती है, इसमें मुख्यमत्री भजनलाल शर्मा की मनशा औ इसी क्रम में गुरुवार को आयोजित जिलास्तरिय जनसुनवाई में परिवादी भवरलाल चौदरी निवासी नई धानी, ग्राम पंचायत सरदार समंध द्वारा परिवाद जिला कलेक्टर एलिन मंत्री को प्रस्तुत कर निवेदन किया की ग्राम नई धानी में मुख्य म आरगवाम चौक पर सड़क के पास बनी नाली पर लोगों द्वारा अवैध हतिक्रमन करते हुए रेम बनाकर एवं मिठी मुरद डालकर अवरुद कर दिया हैं, जिससे घरों का पानी एवं बारिश की वजह से संपूर नाम रास्ते एवं चौक पर पानी का भराव हो चु कर जन सुनवाई विडियो कॉनफरेसिन के माध्यम से विकास अधिकारी सोज़त को अग्रेशित कर परिवाद में समस्या का ततकाल निस्तारं करने के निर्देश दिये, जिसकी पालना में सोज़त पंचायत समिती के सुरेश कविया ने मौके पर पहुंच कर मौका निरीक् हटने से पानी की निकासी सुचारू हो गई एवं जल भराव की समस्या का समाधान होने से मौके पर उपस्तित ग्रामीनों ने मुख्यमंत्री बजिला कलेक्टर को धन्यवाद दिया. इस दोरान विकास अधिकारी के साथ सहायक अभियंता नेमाराम सीर्वी, सरपंच जशो ग्राम विकास अधिकारी रामविलास देवडा, कनिश्ट सहायक रामेशवर्दास मौझूद रहें.